ऑनेस्टली mouni roy से मुझे इससे कई ज़्यादा उम्मीद थी। इनफैक्ट ट्वेंटी मिलियन से ज़्यादा उनकी फ़ैन फॉलोइंग सिर्फ Instagram पे है एंड I am sure उनको भी इससे ज़्यादा ही उम्मीद रही होगी। Congratulations to Mouni Roy and Suraj Nambiar जिन्होंने सत्ताईस जनवरी को शादी की अपनी। ये वीडियो सिर्फ एक रिव्यू है mouni roy के गेटअप के बारे में, उनके मेकअप के बारे में, उनके jewellery के बारे में, उन्होंने क्या सही किया, क्या बेहतर हो सकता था। ध्यान रहे ये सिर्फ मेरी ओपिनियन है, जितनी मेरी समझ है सिर्फ उसके हिसाब से मैं आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा कि क्या आप इनसे क्या क्या चीज़ों की इंस्पिरेशन ले सकते हैं और क्या क्या चीज़ें आप इसमें बेहतर और सुधार सकते हैं, क्या वहाँ पर थोड़ा सा mouni roy या उनके स्टाइलिस्ट जो भी करने में चूक गए। Only my opinion, no offence to anybody, okay. बात करेंगे उनके हल्दी फंक्शन, संगीत फंक्शन, उनकी वेडिंग मलयालम वेडिंग एंड उनकी जो आ, कोलकाता में जो वेडिंग हुई, बंगाली ट्रेडिशन के हिसाब से जो वेडिंग हुई, इसकी भी बात करेंगे, पूरे डिटेल में बात करेंगे। आइए शुरू करते हैं अपना वीडियो। हाय, आप सभी खूबसूरत दोस्तों को मेरा नमस्ते। मैं हूं सौमित्र, आपका jewellery expert from Dazzles fashion and costume jewellery. शुरुआत करते हैं हल्दी फंक्शन से। हल्दी फंक्शन में mouni roy ने एक बहुत ही खूबसूरत हेवीली एम्ब्रॉयडर्ड वाइट कलर का lehenga पहना है विद स्लीवलेस ब्लाउज। हल्का हल्का इसमें गोल्डन एम्ब्रॉयडरी का भी काम है थ्रू आउट। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बना बताया था आपको कि किस तरीके से आप एक मिनिमलिस्ट ब्राइड में होते हुए एक अलग सा ट्रेंड सेट कर सकते हो, एक अलग सी चीज़, एक डिफरेंट हट के कुछ लुक लेना चाहो तो ये वाइट कलर मैंने आपको रिकमेंड किया था। यहाँ पर mouni roy ने पहन भी लिया, इससे जीते जागता उदाहरण हो नहीं सकता। अमेजिंग स्टनिंग लगी है। इसके साथ उन्होंने आर्टिफिशियल फ्लावर jewellery पहनी है। बस यहाँ एक प्रॉब्लम हो गई, ड्रेस नंबर वन अमेजिंग लग रही है, हटके लग रही है, फ्लावर jewellery उन्होंने वाइट के ऊपर एग्जैक्टली वाइट पहन लिया। I think ये गलत हुआ because उनका ओवरऑल एंसेम्बल पूरा ऊपर से नीचे तक वाइट ही दिख रहा है, तो jewellery थोड़ा भी कुछ ऐड नहीं कर रही उनकी पर्सनैलिटी में। Haldi is a very colourful event, बहुत जॉयस ओकेजन होता है, वहाँ पर वो थोड़ा सा कलर एलिमेंट अगर ऐड कर लेते अपने फ्लावर jewellery में तो बहुत ज़्यादा पर्सनैलिटी निखर के आ सकती थी। मेहंदी फंक्शन में जैसे mouni roy की फैशन स्टेटमेंट को लेकर के इमेज है, उन्होंने वैसा ही किया और बाखूबी किया। इसमें कोई भी नेगेटिव पॉइंट नहीं है, आप सब इससे इंस्पिरेशन ले सकते हैं। पहला, उन्होंने मेहंदी में थोड़ा सा एक एक्सपेरिमेंटल येलो कलर का आउटफिट पहना है, उसमें भी उसका जो ओवरऑल सिलुएट है वो बिल्कुल डिफरेंट है। बैकलेस चोली है, थ्रू आउट डिज़ाइन में आपको टैसल्स का काम दिख सकता है और सबसे अच्छी बात कि ड्रेस में ही इंक्लूडेड है सी शेल के नेकलेस का काम। बहुत अमेजिंग लग रहा है, इससे आप टोटली इंस्पायर्ड हो सकते हैं। jewellery की बात करें तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इयरिंग और मांग टीका पहना है। बहुत अमेजिंग कॉम्बिनेशन है, आपको हूबहू आप कॉपी कर लेना चाहिए। इसमें एक बहुत अच्छी गौर करने वाली बात है, जो लोग बहुत ज़्यादा jewellery की मैचिंग लेकर के एकदम सामने सामने रख के मैचिंग करना शुरू कर देते हैं उनके लिए है, गौर से देखिए, कान में जो इयरिंग है, कान में ही होती है ऑफकोर्स, <laughs> जो इयरिंग है और जो मांग टीका है वो एग्जैक्टली मैच नहीं कर रहे हैं। मांग टीका में कलरफुल वर्क है, इयरिंग में नहीं है।
What does this suggest कि एज लॉन्ग एज चीज़ें अच्छी लग रही हैं, सेम शाइन में है, सेम स्टोन वर्क में है, आपको अगर कॉम्प्लीमेंट कर रही है आपकी पर्सनालिटी को, तो you can go with it. अब बढ़ते हैं उनके मलयाली वेडिंग लुक की तरफ। वाइट एंड रेड कॉम्बिनेशन की सिल्क साड़ी पहनी है, बहुत अमेजिंग लग रही हैं, स्टनिंग है। एम्ब्रॉयडरी का काम बहुत बारीक है, इसको आप नोट कर सकते हैं। Jewellery में अगर गौर करें, मुझे आ, मलयाली लुक का एग्जैक्टली आइडिया नहीं है, बट आप में से जो लोग भी साउथ इंडियन लुक लेना चाह रहे हैं, देखिए इन्होंने नथ नहीं पहनी है, ये सोचने की बात है। इन्होंने बालों में बहुत खूबसूरत नेचुरल फ्लावर्स का गजरा यूज़ किया है। Jewellery में जो चोकर और लॉन्ग का इन्होंने कॉम्बिनेशन लिया है, चोकर बहुत हैवी नहीं है, लॉन्ग भी स्लीक सा है, लेकिन जो पेंडेंट है वो बहुत खूबसूरत है, बोल्ड स्टेटमेंट दे रहा है, साउथ इंडियन लुक को कंप्लीट कर रहा है। जो चीज़ें मुझे प्रॉब्लम लगी वो क्या क्या है। पहला बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिएगा, जो माथा पट्टी है साउथ इंडियन लुक में, उसमें जो साइड की पट्टी है उसमें जो भगवान का जो आइडल जो रूप बना हुआ है वो सब साइड वेज चल रहा है। ये बात बहुत ज़रूरी है, जो सामने से देखता है उसको ये चीज़ ऑड लगती है कि आपने जो माथा पट्टी पहनी है, सोचिए उसमें गणेश जी साइड में ऐसे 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 लेटे हुए नज़र आ रहे हैं, या जो भी भगवान है, सीधे होने चाहिए, तब जा कर के उसका रूप निखर के आता है। इन्होंने कॉकटेल रिंग्स का यूज़ नहीं किया, हथफूल नहीं है, I can understand, but cocktail ring का इस्तेमाल करते तो हाथ कुछ ज़्यादा ही सूने लग रहे थे, वो भर जाते। जो बैंगल्स इन्होंने पहनी है वो बहुत अमेजिंग है, अच्छा कॉम्बिनेशन है, आप भी उस चीज़ को ट्राई कर सकते हैं। जो झुमकी है उसकी लेंथ पे गौर कीजिए। बहुत सारे कस्टमर्स आते हैं मेरे पास बोलते हुए कि अरे भाई ईयरिंग मुझे और हैवी चाहिए। मैं बार बार कहते आ रहा हूँ कि ईयरिंग की लेंथ उतनी ही रखिए जितना सामने वाले को देखने में नेकलेस और ईयरिंग दोनों की सुंदरता बराबर निखर के दिखे। ये नहीं कि ईयरिंग इतनी लंबी होगी कि उसने नेकलेस को ही ढक लिया है। तो इस पॉइंट को नोट कीजिएगा। इनके ब्लाउज में जो स्लीव की फिटिंग है उस पर भी ध्यान दीजिए। आप में से जो लोग भी जिनको लगता है कि उनके हैंड या बाइसेप्स का पार्ट जो एल्बो के पास वाला पार्ट है वो ज़्यादा स्किनी है, तो एग्जैक्टली इसी तरह का आपको फिटिंग जो है ब्लाउज स्लीव की होनी चाहिए। एल्बो लेंथ तक आए और एक उंगली की जस्ट जगह हो, न ज़्यादा लूज न ज़्यादा टाइट। तो आप में से जो लोग भी थिन हैं इस बात पे गौर कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं mouni roy के बंगाली वेडिंग लुक पे। गॉर्जियस तो लगी ही हैं, बट अपना रिव्यू ऊपर से शुरू करते हैं। दुपट्टा इन्होंने डबल दुपट्टा लिया है, एक सर के ऊपर से लिया है, उसमें आयुष्मती भवा भी लिखा हुआ। I think दो तीन सालों से ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, तो अगर आप भी इस तरह का लेने का सोच रहे हैं तो उसमें इस तरह के संस्कृत के श्लोक सौभाग्यवती भवा, आयुष्मती भवा, इस तरह के श्लोक का आप भी यूज़ कर सकते हैं। इन्होंने किसी भी तरह के पेस्टल कलर्स में नहीं गई, इन्होंने ट्रेडिशनल रेड कलर रखा, maybe because of the rich Bengali tradition as well, which is fine. माथा पट्टी बहुत अमेजिंग है, कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने शीश पट्टी का इस्तेमाल क्यों नहीं किया मेरे समझ से परे है। हो सकता है बहुत इनको लग रहा हो कि बहुत ज़्यादा प्रचलन में हो गया तो मेरे को वो नहीं करना, उससे भी ज़्यादा पुराना जो ट्रेडिशन है सिमिलर माथा पट्टी शायद उन्होंने इस्तेमाल करी। मांग टीका का जो आ, क्या बोलते हैं साइज़ है अमेजिंग है, स्मॉल है, मीडियम है, हैवी बिल्कुल नहीं रखा है। इससे क्या हो रहा है कि ओवरऑल माथा पट्टी जो है अमेजिंग लग रही है।
नीचे बढ़ते हैं नथ की तरफ। नथ में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। नथ में मुझे तो समझ ही नहीं आया कि नथ किस तरह की है, किस चीज़ से मैचिंग लिया है। जो इस नथ के दो स्टोन है अजीब से बाहर से निकले हुए हैं, बिल्कुल आंखों को चुभ रहा है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, जो मैंने पहला फोटो देखा mouni roy का, तो मुझे सबसे पहले उनकी नथ ही दिख रही थी, इतनी ऑड अजीब सी लग रही थी, I don't know why why. Size small है which is good. Earring पे चलते हैं। ईयरिंग अगेन मीडियम साइज की है, नेकलेस और ईयरिंग दोनों खूबसूरती अमेजिंग दिख रही है। और नीचे चलते हैं, जो इन्होंने गले में चोकर पहना है विद ग्रीन एमरल्ड बीड्स, उसकी हैवीनेस को बहुत अच्छे से कॉम्प्लीमेंट किया है उन्होंने वी नेक के ब्लाउज से। अमेजिंग। या आप इस तरह का अगर कुछ हैवी चोकर ट्राई कर रहे हैं तो आप <clears throat> V neck या फिर स्वीट हार्ट नेकलाइन लेंगे तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। बाकी ऐसा नहीं है कि यू नेक पे बुरा लगता है, बट स्वीट हार्ट और वी नेक पे और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। जो इन्होंने दुपट्टा नीटली टक किया है कमर के पास, वहाँ पर एक कमरबंद मिसिंग है। अगर इतना ही नीटली टक किया तो वहाँ पर एक कमरबंद अगर ले लेती तो शायद, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है इस वक्त वेस्ट के पास डिवीजन, तो ये ओवरऑल और अच्छा लग सकता था। लहंगे में नीचे के घेर की बात करें तो आप में से जो लोग भी एच शेप के हैं, एप्पल शेप के हैं, उनको ये बात गौर करनी चाहिए कि आपको नीचे जिस तरह का mouni roy का आपका लहंगे का घेर है उतना ही बड़ा आपको लहंगे का घेर रखना चाहिए। हाथों में अगेन मैंने आपको जैसे पहले ही बोला, कॉकटेल रिंग मिसिंग दिखी। मुझे पता नहीं कि हर इवेंट में इन्होंने ये चीज़ मिस क्यों करी है, कोई पर्पज़ होगा तो शायद आप में से किसी को पता हो तो मुझे बताएं। संगीत फंक्शन की बात करते हैं। इनके ड्रेस की जितनी तारीफ़ की जाए कम, बेज एंड गोल्ड में हेवीली एम्ब्रॉयडर्ड बहुत अमेजिंग सिल्वेट वाला इन्होंने लहंगा कैरी किया है। अगेन जितनी तारीफ़ करें उतनी कम इस ड्रेस की। दो प्रॉब्लम्स इसमें नज़र आई, वो ये है कि मैंने आपको पहले भी कहा था वीडियो के शुरू में, मैंने mouni roy से ज़्यादा mouni roy से ज़्यादा एक्सपेक्ट किया था, वो ये था जैसे कि इन्होंने शादी में अपनी बंगाली ट्रेडिशनल शादी में भी पोल्की के साथ ग्रीन आ, का इन्होंने एमरल्ड बीड्स का लुक लिया। यहाँ पर भी उन्होंने ग्रीन एमरल्ड बीड्स का ही लुक क्यों लिया मेरे समझ से परे है। वो रूबी में जा सकती थी, पेस्टल्स में जा सकती थी, अमेजिंग लगता उनके ऊपर, बट उन्होंने फिर वही सेम ग्रीन चीज़ रिपीट कर दी। आप सबकी शादी में भी नंबर ऑफ फंक्शंस लिमिटेड होती है, कोशिश कीजिए कि जितने नंबर ऑफ फंक्शंस है उतने उसमें उतनी वैरायटी के आप jewellery पहने तो उतना ज़्यादा आप अपनी तमन्ना पूरी कर सकते हैं। सेकेंड जो प्रॉब्लम लगी वो ये कि इनके नेकलेस के बिल्कुल सेंटर में एक बहुत बड़ा पुलकी का स्टोन है। देखिए रियल में आप पहन सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा, बट रियल में भी सारे स्टोन्स को छोड़ करके एक पुलकी स्टोन इतना बड़ा सा थोड़ा अजीब लग रहा है, आउट ऑफ प्लेस लग रहा है। अगर आप आर्टिफिशियल jewellery में जा रहे हैं तो डेफिनेटली इतना बड़ा कभी भी पोल्की पीस मत लीजिए, क्योंकि वो वैसे ही नकली लगेगा, because it becomes quite expensive. तो ये दो चीज़ें छोड़ करके she looked amazing. तो ये था मेरा honest review about Mouni Roy and Suraj Nambiar's wedding. आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। That act as a motivation. आप में से कई लोगों ने मुझे पिछले वीडियो में ये सजेस्ट किया था कि मैं इस टॉपिक पे रिव्यू ज़रूर करूं, so there it is. I hope आपको अच्छा लगा होगा। आप में से जो लोगों के मन में कोई सवाल है, आप मुझसे कुछ jewellery खरीदना चाहते हैं तो dazzles jewellery dot in, किसी चीज़ की मैचिंग के ऊपर अगर jewellery के बारे में मुझसे सलाह लेना चाहते हैं एंड मुझसे परचेस करना चाहते हैं तो आप मुझे dazzle jewellery at Gmail dot com पर मेल भी कर सकते हैं। मैं डेफिनेटली उस पर आपको रिप्लाई करता ही करता हूँ। आप में से जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, because ये jewellery फोकस्ड इकलौता इंडिया का चैनल है। ओके, So मिलते हैं अगले हफ्ते with a brand new topic only suggested by my subscribers only. I am Saumitra signing off for now, your jewellery expert from Dazzles Fashion and Costume Jewellery.